तो एक बड़ी खबर इस बीच आपको बता दें, इस वक्त एक बड़ी खबर मिल रही है, राजधानी Delhi से बड़ी खबर है। उत्तर प्रदेश में सियासी अटकलें तेज हो गई हैं। दरअसल आज उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ प्रधानमंत्री से मुलाकात कर रहे हैं। साढ़े बारह बजे पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा से भी मुलाकात करेंगे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। और बीते दिन गृह मंत्री AmitShah से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मुलाकात की थी। मंत्रिमंडल में फेरबदल को लेकर सियासी अटकलें लगाई जा रही हैं और ये अटकलें अब तेज हो गई हैं। 2022 में विधानसभा चुनाव उत्तर प्रदेश में होना है। ऐसे में तमाम गठजोड़ को देखते हुए, तमाम पहलुओं को देखते हुए बैठकों का, मुलाकातों का दौर जारी है। स्पर्श हमारे संवाददाता ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ रहे हैं। स्पर्श, उत्तर प्रदेश में सियासी अटकलें काफी लगाई जा रही है। ये कहा जा रहा है कि मंत्रिमंडल में फेरबदल हो सकता है और जिस तरह से मुलाकातों का दौर चल रहा है, ये अटकलें और भी तेज हो रही हैं।
देखिए, भविष्य मंत्रिमंडल में फेरबदल होगा नहीं होगा इसको लेकर तो इंतजार करना होगा, लेकिन आ, जानकारी यह है कि मंत्रिमंडल में फेरबदल नहीं होता हुआ नजर आएगा। लेकिन 2022 की आ, विधानसभा चुनाव की तैयारियों के संबंध में योगी आदित्यनाथ दो दिवसीय Delhi दौरे पर आए हुए हैं और उसके साथ साथ जो कोविड है और जो वैक्सीनेशन की प्रक्रिया है उसको लेकर जो है आ, ये मुलाकातों का जो दौर है वो चलता हुआ नजर आ रहा है। कल देर रात आ, आ, कल शाम को जो है AmitShah से मुलाकात हुई थी और अब प्रधानमंत्री आवास पर जो है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जो है पहुंचे हुए हैं और इस बैठक के दौरान जो है जिस तरीके से प्रदेश में कोविड की स्थिति देखने को मिल रही है और चूंकि 21 तारीख से व्यापक तौर पर जो टीकाकरण का अभियान जो है शुरुआत उसकी होने वाली है, तो उसको लेकर जो है चर्चा जो है यहाँ पर हो सकती है। और उसके साथ साथ 2022 के विधानसभा चुनाव को लेकर जो है तैयारियां जो है भारतीय जनता पार्टी कहीं ना कहीं शुरू करती हुई जो है नजर आ रही है। क्योंकि कल के अगर पूरे घटनाक्रम को देखें तो पहले AmitShah से योगी आदित्यनाथ मुलाकात करते हैं, फिर अनुप्रिया पटेल की जो है मुलाकात होती है। इस बीच जब ये मुलाकात चल रही होती है तो खबर ये आती है कि जो भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से जो है मुलाकात करने पहुंच जाते हैं। और पिछले दिनों का जो घटनाक्रम रहा था, बीएल संतोष की बात करें या फिर संघ के नेताओं की बात करें, वो भी लगातार उत्तर प्रदेश के संदर्भ में जो बैठकें हैं वो करते हुए जो है कहीं ना कहीं नजर आए थे। ऐसे में दो दिवसीय Delhi दौरा है, कई लिहाज से मायने रखता है और काफी महत्वपूर्ण हो जाता है।
बिल्कुल आ, स्पर्श, जो कयास ये लगाए जा रहे थे कि उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ को फ्री हैंड दिया गया है, क्या आ, उस बात पर मुहर लग गई है? क्या फ्री हैंड तरीके से अब उत्तर प्रदेश का चुनाव CM Yogi Adityanath के नेतृत्व में होगा?
देखिए, फ्री हैंड एक तरीके से ये नहीं कहा जा सकता, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी कलेक्टिवली तौर पर जो है चुनाव कहीं ना कहीं लड़ती हुई नजर आती है। लेकिन निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी के सबसे बड़े चेहरे के तौर पर अगर उत्तर प्रदेश में कोई नेता उत्तर प्रदेश के संबंध में निकलकर सामने आता है तो वो योगी आदित्यनाथ का जो है नाम निकलकर सामने आता है।
जी।
तो ऐसी कई खबरें चली थी कि उत्तर प्रदेश में जो है मुख्यमंत्री बदलाव हो सकता है, मंत्रिमंडल का बदलाव हो सकता है, लेकिन ये सब कोरी जो है खबरें थी, इसके पीछे किसी भी तरीके की जो सच्चाई थी वो निकलकर सामने नहीं आई थी। सबसे बड़े चेहरे योगी आदित्यनाथ हैं, उनके नेतृत्व में ही जो है आने वाला चुनाव जो है लड़ा जा सकता है। ये जानकारी पार्टी सूत्रों के अंदर खाने जो है निकलकर कहीं ना कहीं जो है साबित होती हुई नजर आती है। और उसके साथ साथ जातिगत समीकरणों को किस तरीके से साधा जा सकता है, क्षेत्रीय समीकरणों को किस तरीके से साधा जा सकता है, इसको लेकर जो है तैयारियां अभी से भारतीय जनता पार्टी जो है कहीं ना कहीं जो है आ, करती हुई नजर आ रही है। कहा यह जाता था कि ब्राह्मण नाराज है तो जितिन प्रसाद को पार्टी में शामिल कराया गया, और जो छोटे-छोटे दल है वो कोविड की स्थिति के कारण जो है नाराज बताए जा रहे थे कार्यप्रणाली से, तो उनको किस तरीके से जो है साधा जा सकता है, इसको लेकर भी जो है ये तमाम जो मुलाकातें हैं काफी अहम जो है इस Delhi दौरे के दौरान मानी जाती है। लेकिन अभी भी अगर बात करें तो मुख्य मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ही जो है सबसे बड़े चेहरे के तौर पर उत्तर प्रदेश में निकलकर सामने आ रहे हैं।
जी बिल्कुल, स्पर्श हमारे साथ बने रहिए, आपसे और भी जानकारी हम लेते रहेंगे। हमारे उत्तर प्रदेश संपादक के के उपाध्याय जी भी हमारे साथ इस वक्त जुड़ गए हैं। के के उपाध्याय जी, बहुत बहुत स्वागत है। लगता है संपर्क हमारा टूट गया है, दोबारा हम उनसे जुड़ने की कोशिश करेंगे। स्पर्श, जिस तरह से खबरें फिलहाल आज जेपी नड्डा से भी मुलाकात करने वाले हैं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, इस मुलाकात में क्या कुछ खास रह सकता है? तो वापस अपने संवाददाता के पास लौटेंगे और भी जानकारियां इन मुलाकातों को लेकर जुटाएंगे कि आखिर क्या कुछ खास इन मुलाकातों में रहने वाला है। दरअसल बीते दिन उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने केंद्रीय गृह मंत्री AmitShah से मुलाकात की थी और अब वो प्रधानमंत्री से मुलाकात कर रहे हैं। इसके बाद लगभग साढ़े बारह बजे बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से भी मुलाकात करेंगे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में सियासत में जो अटकलें चल रही हैं उसको देखते हुए काफी अहम ये मुलाकात मानी जा रही है।